नमस्कार साथियों, आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक फोटो देख रहे होंगे और कुछ दिनों से आप लोगों ने देखा होगा कि ये काफ़ी चर्चा में बने हुए हैं। इनका नाम है एकनाथ शिंदे और आप देखेंगे महाराष्ट्र की राजनीति में एक कद्दावर नेता माने जाते हैं और अब ये महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बन चुके हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य चर्चा करेंगे और इनके पारिवारिक बैकग्राउंड देखेंगे, इनका राजनीतिक सफर देखेंगे और शिवसेना में जो फूट पड़ी हुई है इसका कारण क्या है उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। कुछ पिक्चर्स और देख लीजिए आप लोग। ये आप देखिए कि शिवसेना में खासकर जो ठाकरे परिवार है इसमें बहुत नज़दीक नज़दीक यानी कि सबसे करीबी माना जाता था किसे? शिंदे को, एकनाथ शिंदे को। और आप देखेंगे इसमें आदित्य आदित्य ठाकरे, उद्धव ठाकरे और आप देखेंगे ये हैं एकनाथ शिंदे। और ये आप देखिए बाला साहब ठाकरे, एकनाथ शिंदे। और आप देखिए इनका परिवार है। और ये आप देखें देवेंद्र फडणवीस और एकनाथ शिंदे हैं। एक बार महाराष्ट्र को देख लीजिए आप लोग, ये आपको महाराष्ट्र दिखाई दे रहा है, मुंबई इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे 1 मई 1960 में महाराष्ट्र को राज्य बनाया गया था और विधानसभा में 288 सीटें हैं, विधान परिषद में यहाँ 78 सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, लोकसभा में 48 सीटें हैं। तो वैसे भी महाराष्ट्र राजनीति की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण भी है। अगर हम लोग एकनाथ शिंदे के पूरे नाम की बात करें तो एकनाथ संभाजी शिंदे इनका पूरा नाम है। और आप देखेंगे कि इनका जन्म 9 फरवरी 1964 में हुआ था। कहाँ? पहाड़ी जवाली, सतारा जिला महाराष्ट्र में इनका जन्म हुआ था। और इनके पिता का नाम संभाजी नवलू शिंदे था और इनकी माता का नाम गंगूबाई शिंदे। और इनकी पत्नी की बात करें तो lata eknath shinde इनकी पत्नी का नाम, जो एक बिजनेसमैन है, व्यवसायी है। अगर हम लोग बच्चों की बात करें तो श्रीकांत शिंदे, जो आप सभी जानते हैं कि राजनेता हैं, इनके दो बच्चे और थे। एक बेटे का नाम दीपे दीपेश शिंदे था, जिसकी डेथ 2 जून सन 2000 में हो गई थी। और इनकी बेटी था बेटी का नाम था सुविधा शिंदे और इसकी भी डेथ आप देखेंगे 2 जून सन 2000 में हो गई थी। और एकनाथ शिंदे का एक बेटा दीपेश शिंदे, जिसकी उम्र महज 11 साल थी, और एक बेटी सुविधा शिंदे जिसकी उम्र महज 7 साल थी, जिनको लेकर वह सतारा जिला घूमने गए थे। बोटिंग दुर्घटना में उन दोनों बच्चों ने उनकी आंखों के सामने पानी में डूब गए थे और उनकी मौत हो गई थी। उसके बाद ऐसा माना जाता है कि एकनाथ शिंदे पूरी तरह से टूट गए थे और परिवार में जाने का दुख, मुझे लगता है कि परिवार का किसी मेंबर के जाने का दुख वही परिवार समझ सकता है।
उसके बाद आप देखेंगे कि इन्होंने राजनीति छोड़ने का विचार भी बना लिया था, लेकिन बाद में कहते हैं कि फिर किसी कारणवश कई लोगों के कहने पर ये राजनीति में बने रहे। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो आप देखेंगे कि इनकी शिक्षा new English high school Thane Mumbai से होती है। और विश्वविद्यालय की बात करें तो वासवंत राव चौहान मुक्त विश्वविद्यालय महाराष्ट्र से आगे की शिक्षा ये लेते हैं। 1981 में मंगला हाई स्कूल से इन्होंने दसवीं की पास की और जूनियर कॉलेज ठाणे से इन्होंने ग्यारहवीं पास की। और जैसा कि आप यशवंत राव चौहान मुक्त विश्वविद्यालय महाराष्ट्र से इन्होंने स्नातक यानी कि डिग्री हासिल की हुई है, तो पढ़े लिखे हैं। और ऐसा माना जाता है कि एक समय ये टैक्सी चलाते थे, टैक्सी से आप देखिए कि मुख्यमंत्री बनने का सफर रहा है इनका। और व्यवसाय की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि राजनेता हैं और व्यवसायी हैं, बिजनेसमैन हैं। राजनीतिक पार्टी इनकी शिवसेना है। राजनीतिक पार्टी कौन सी है? शिवसेना है। और अभी तक आप देखिए शिवसेना में शिवसेना में बने हुए हैं। और एक बात बता दूं, शिवसेना में लेकर आप देखिए शिवसेना को लेकर भी अब विवाद खड़ा हुआ है। एकनाथ शिंदे के पास शिवसेना रहती है या उद्धव ठाकरे के पास रहती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा और चुनाव आयोग जाएगा ये मामला और बड़ी लंबी प्रक्रिया देखने को मिलेगी। और शिवसेना की बात करें तो 19 जून 1966 में इस पार्टी की स्थापना हुई थी और हिंदूवादी पार्टी है एक तरह से। अगर हम लोग एकनाथ शिंदे की राजनीतिक यात्रा की बात करें तो उन्नीस सौ संतानवे में वह पहली बार ठाणे नगर निगम के लिए पार्षद चुने गए थे। सन 2001 में एकनाथ शिंदे को ठाणे नगर निगम में सदन के नेता के रूप में नियुक्त किया गया था। उसके बाद आप देखेंगे कि सन 2002 में वह दूसरी बार ठाणे नगर निगम के ठाणे नगर निगम के लिए चुने गए। 2004 में उन्होंने महाराष्ट्र विधानसभा के लिए निर्वाचित किया गया था। यानी कि कहने का मतलब है कि 2004 में वो पहली बार विधायक बने। और जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि अगर आपको विधायकी का चुनाव लड़ना होता है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम कोई सीमा नहीं है उम्र की। और विधायक का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र भी 18 साल हो चुकी होगी तो आप लोगों का वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। 2005 में एकनाथ शिंदे को ठाणे जिला का शिवसेना प्रमुख नियुक्त किया गया और वह शिवसेना पार्टी में इतने प्रतिष्ठित पद पर नियुक्त होने वाले पहले विधायक थे। और वर्ष 2009 में शिंदे को दोबारा से महाराष्ट्र विधानसभा के लिए निर्वाचित किया गया। 2014 में उन्होंने उन्हें महाराष्ट्र विधानसभा के लिए तीसरी बार निर्वाचित किया गया था। और आप देखेंगे कि अक्टूबर 2014 से दिसंबर 2014 तक वह महाराष्ट्र विधानसभा के विपक्ष के नेता रहे हैं। 2014 से 2019 तक उन्होंने महाराष्ट्र राज्य सरकार में पीडब्ल्यूडी के कैबिनेट मंत्री के रूप में काम किया है। एकनाथ शिंदे वर्ष 2014 से 2019 तक ठाणे जिले के संरक्षक मंत्री भी संरक्षक मंत्री भी रहे हैं। 2018 में उन्हें शिवसेना पार्टी का नेता नियुक्त किया गया था। 2019 में वह महाराष्ट्र राज्य सरकार में लोक स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री बने थे और 2019 में वह लगातार चौथी बार महाराष्ट्र विधानसभा के लिए चुने गए थे और 2019 में उन्हें शिवसेना विधायक दल का नेता भी चुना गया था।
और 28 नवंबर 2019 को महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की अध्यक्षता में उन्होंने महाविकास अघाड़ी के तहत कैबिनेट मंत्री की शपथ भी ली थी। 2019 में एकनाथ शिंदे को शहरी विकास और लोक निर्माण मंत्री नियुक्त किया गया था, बनाया गया था। और वर्ष 2019 में उन्हें गृह गृह मंत्री कार्यवाहक नियुक्त किया गया था और वह इस पद पर 28 नवंबर 2019 से आप देखेंगे 30 दिसंबर 2019 तक कार्यरत रहे। फिर आप देखेंगे 2020 में उन्हें ठाणे जिले के संरक्षक मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था। और आप लोग देखिए शिवसेना में इनका कत्तो कुछ रहा हुआ, वरना आप सोचिए कि 40 विधायकों का टूटना, उनतालीस चालीस विधायकों का टूटना बड़ी बात होती है छप्पन विधायकों में से। अगर हम लोग देखिए इनके शिवसेना में बगावत का कारण अगर देखें, और अभी तक आप देख रहे हैं कि ये यही कह रहे हैं कि हम शिवसेना हैं, असली शिवसेना हम ही हैं। पिछले कुछ समय से शिवसेना पार्टी पर अपने मूल सिद्धांतों से हटने का आरोप लगाया जा रहा था, क्योंकि 2019 का जो विधानसभा चुनाव था वो भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना ने मिलकर लड़ा था। लेकिन आप सभी जानते हैं कि शिवसेना अलग हो गई थी बाद में और एनसीपी और कांग्रेस के साथ मिलकर महाराष्ट्र में सरकार बनाई थी। लोगों का कहना है कि शिवसेना पार्टी कट्टर हिंदुत्ववादी पार्टी अब नहीं रही, अब वह इस्लाम परस्त पार्टी बन गई है। और इस प्रकार से लोगों का शिवसेना पार्टी से मोह भंग हो रहा है और इन लोगों में शिवसेना पार्टी के विधायक भी शामिल हैं। वह यह भी कहा जा रहा है कि पिछले कुछ सालों से शिवसेना पार्टी के वर्तमान मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के द्वारा ना तो कोई बड़ी मीटिंग का आयोजन किया गया, ना ही वह ज्यादा किसी विधायक से मिलते थे। वर्तमान मुख्यमंत्री की बात करें तो आप देखिए कल तक ये वर्तमान थे, आज आप देखिए कि निकल चुका है वो वर्तमान। तो यहाँ आप लोगों को अब एकनाथ शिंदे यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। हालांकि कुछ लोगों का यह भी कहना है कि उद्धव ठाकरे बस नाम के ही सीएम थे, बल्कि सरकार तो एनसीपी के शरद पवार ही चला रहे थे। और ऐसे में एकनाथ शिंदे लगातार विधायक से विधायकों से मिलते रहे, उनके साथ मीटिंग करते रहे और उनकी समस्याओं को सुलझाने का प्रयास करते रहे। और यही वजह है कि इनके साथ इतने विधायक गए। और इस प्रकार एकनाथ शिंदे ने शिवसेना के विधायकों का भरोसा जीत लिया और उन्होंने समय आने पर पार्टी से बगावत कर दी। और अब आलम यह है कि एकनाथ शिंदे के पास इतने विधायक हैं कि वह आसानी से महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बन सकते हैं बीजेपी की मदद से, और ऐसा हो भी गया है आज। ठीक है, तो ये कहानी रही है एकनाथ शिंदे की। और भी किसी के बारे में जानना चाहते हो तो उसका नाम आप लोग नीचे लिख सकते हैं, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। ठीक है।